हरकत को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। हरकत को इंग्लिश में आप एक्शन, एक्टिविटी, locomotion या मूवमेंट कह सकते हैं। एक्शन, एक्टिविटी, locomotion या मूवमेंट। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि बच्चे की हरकत से पिता नाराज है तो आप कह सकते हैं the father is angry with the child's actions या चाइल्ड्स एक्टिविटीज़। या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अचानक एक हरकत की और चिड़िया को डराकर भगा दिया तो आप कह सकते हैं he suddenly made a movement and scared the bird away. He suddenly made a movement and scared the bird away.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।